हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो यहाँ पर CRPF ने नई भर्तियाँ निकाली है। तो यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि इसकी एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, सिलेबस क्या है और एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहेगा और क्या इसको भरने की फर्स्ट डेट है और क्या लास्ट डेट है। तो ये सब कुछ हम इसमें डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। उससे पहले हमारे चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसी ही अपडेट आपको इन फ्यूचर मिलती रहे। आपको यहाँ पर ऑफिशियल जो इन्होंने एडवर्टाइजमेंट नोटिस रिलीज़ किया है उसको यहाँ पर बताऊंगा। तो CRPF ministry of home affair के अंडर आती है। तो यहाँ पर इन्होंने वेरियस पोस्ट जैसे कि sub inspector, radio operator, crypto, technical civil या फिर टेक्निकल ड्रॉट्समैन की भर्तियाँ यहाँ पर निकाली हुई हैं। उसके लिए इन्होंने ऊपर ये वेबसाइट दी हुई है। आप इस वेबसाइट पर विजिट करके डायरेक्ट यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। अगर हम डेट की बात करें तो डेट ऑफ सबमिशन यहाँ पर एक पाँच दो हज़ार तेईस, लास्ट डेट इक्कीस पाँच दो हज़ार तेईस, तो बहुत ही कम टाइम है। तो जल्दी से फॉर्म को भर दीजिए और एडमिट कार्ड तेरह छः दो हज़ार तेईस को आ जाएंगे। और एग्ज़ाम का इन्होंने बता दिया है कि चौबीस छः दो हज़ार तेईस या फिर पच्चीस छः दो हज़ार तेईस तक के बीच बीच में ये कंडक्ट करवा लेंगे। अगर हम बात करें पे स्केल की तो सब इंस्पेक्टर आर ओ की पे स्केल यहाँ पर पैंतीस हज़ार चार सौ से लेके एक लाख बारह हज़ार चार सौ तक हो जा सकती है। तो अगर हम बात करें sub inspector crypto, sub inspector technical और सब इंस्पेक्टर सिविल जो सिर्फ मेल के लिए है तो इनकी पे स्केल सेम रहेगा। और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जो टेक्निकल और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की जो पे स्केल है वो उनतीस हज़ार दो सौ से लेके बानवे हज़ार तीन सौ तक रहेगा। तो यहाँ पर अगर हम आगे देखें तो post will carry D N S allowances, house rent, transport allowance, ration money allowance, ये सब कुछ इसके अंडर आएगा। तो यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा एक अपॉर्चुनिटी है आपके लिए, आप जल्दी से इन फॉर्म को भर दीजिए। तो अगर हम पास बात करें कितनी वैकेंसीज़ हैं तो यहाँ पर आप टोटल वैकेंसी दे सकते हैं दो सौ बारह और इनको डिवाइड किया गया है सब इंस्पेक्टर आर ओ की उन्नीस, सब इंस्पेक्टर क्रिप्टो की सेवन, नीचे फाइव ट्वेंटी, वन फोर्टी सिक्स दी है। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर जो सबसे ज़्यादा है, तो आपको ये जल्दी से फॉर्म इनको भर दीजिए क्योंकि टाइम भी बहुत कम है, सिर्फ इन्होंने बीस दिन दिए हैं इनको भरने के लिए। तो अगर हम बात करें नेशनैलिटी, सिटीजनशिप कौन-कौन इसको भर सकता है, तो सिटीज़न ऑफ इंडिया इस, और नेपाल या फिर भूटान या फिर तिब्बतियन रिफ्यूजी जो एक जनवरी उन्नीस सौ बासठ में इंडिया में आए हुए थे। तो जो भी ये फॉर्म पहले ऑलरेडी से भरते हैं उनको ये सब पता होगा। तो हम अगर आगे देखें तो एज लिमिट यहाँ पर बताई गई है sub inspector, radio operator, crypto, technical, तो जितने भी बिलो थर्टी ईयर्स हैं वो सब इसको भर सकते हैं। और अगर हम बात करें असिस्टेंट सब टेक्निकल ड्रॉट्समैन तो उनकी एज अट्ठारह से पच्चीस तक होनी चाहिए। तो आपको ये भी ध्यान रखना है कि आप कौन से एज लिमिट जो किस क्राइटेरिया में आते हैं। तो अगर हम बात करें यहाँ पर एस सी एस टी तो उनके लिए फाइव ईयर की रिलैक्सेशन है, ओ बी सी के लिए भी थ्री ईयर की रिलैक्सेशन है और सेंट्रल गवर्नमेंट सर्वेंट अगर हो कोई है तो उनको फोर्टी ईयर्स तक या फिर फाइव ईयर की रिलैक्सेशन है। तो ये सब कुछ आपके लिए तब ज़रूरी है अगर आप इस क्राइटेरिया में पढ़ते हैं।
अगर हम बात करें मेन जो क्वालिफिकेशन एजुकेशन है उसके ऊपर अगर हम बात करें तो यहाँ पर सब इंस्पेक्टर के लिए हमें क्वालिफिकेशन चाहिए बैचलर डिग्री और equivalent from a recognise university with mathematics, physics और कंप्यूटर साइंस एज सब्जेक्ट। अगर हम बात करें सब इंस्पेक्टर क्रिप्टो की तो बैचलर डिग्री और equivalent from the recognise university with mathematics, physics या ऐसे कुछ सब्जेक्ट होने चाहिए। तो सब इंस्पेक्टर टेक्निकल में बी टेक चाहिए, B E equivalent in electronics या फिर कंप्यूटर साइंस ये इन्होंने यहाँ पर मेनली रखा हुआ है। और इसमें ऑप्शन है qualified associate member of the institute of engineering और institute of electronics and telecommunication. तो सब इंस्पेक्टर जो सिर्फ मेल के लिए है सिविल में, तो उनके लिए यहाँ पर डिप्लोमा मांगा है इन सिविल इंजीनियरिंग। और असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर टेक्निकल में असेंशियल है जो टेंथ क्लास पास होना चाहिए और थ्री ईयर का डिप्लोमा होना चाहिए रेडियो इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल और या फिर कंप्यूटर साइंस में। इनमें और दिया है कि BSc degree with physics, chemistry और मैथमेटिक्स में होनी चाहिए। असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर में भी इन्होंने मैट्रिक पास मांगी है, English with general science and mathematics और या और फिर ड्राउट्समैन का कोर्स होना चाहिए। तो ये सब कुछ जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है इसमें आती है। अब यहाँ बात आती है कि कैसे हम इसको अप्लाई करें। तो यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन होगा, मैंने आपको पहले भी वेबसाइट दिखा दी है, तो आपको डायरेक्ट उस वेबसाइट पर जाकर सीधा अपना जो फॉर्म है वो फिलअप करना है। और डेट यहाँ पर एक पाँच दो हज़ार तेईस यानी कि मई से स्टार्ट हो गई है और इक्कीस मई तक लास्ट डेट है। तो इसको जल्दी से फॉर्म को भर लीजिए क्योंकि उन्होंने बहुत ही कम टाइम दिया है। तो ये मत सोचना कि हम लास्ट डेट पे भरेंगे तो आपके लिए प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि लास्ट डेट तक बहुत सारे लोग भरने शुरू करते हैं तो ट्रैफिक ज़्यादा होने के कारण कभी-कभी साइट भी हैंग कर जाती है। तो उससे अच्छा है कि आप पहले ही इस फॉर्म को भर लें। अगर हम बात करें फ़ीस की तो एग्जामिनेशन फ़ीस दो सौ रहेगी, टू हंड्रेड सब इंस्पेक्टर जो जनरल हैं उनके लिए, और जो सौ रुपये रहेगी फॉर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर के लिए। और अगर हम बात करें एस सी, एस टी और एक्स सर्विसमैन और फीमेल के लिए तो उनको कोई फ़ीस नहीं लगेगी और ये भीम यू पी I app से पे की जाएगी। अगर हम बात करें central city of written examination, तो यहाँ पर जिस भी आप स्टेट से हो उसकी सिटी को जो नियर बाय आपकी सिटी पड़ती है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं और वहाँ पर अपना सेंटर भर सकते हैं। तो यहाँ पर सभी स्टेट के जो सिटीज़ हैं उनमें ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। तो आप जल्दी से ये फॉर्म भर दीजिए ताकि आपको सेंटर भी ईज़िली अवेलेबल हो सके। तो अगर हम बात करें यहाँ पर कि सिलेबस क्या रहेगा, तो सबसे पहले आप देख लीजिए कि for SI radio operator crypto के लिए 200 मार्क्स का एग्ज़ाम होगा और 2 मार्क्स का एक क्वेश्चन होगा। तो यहाँ पर अगर पार्ट वन में बात करें तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग जो नंबर ऑफ क्वेश्चन 20 होंगे और मार्क्स इसमें 40। तो यहाँ पर general knowledge and awareness same pattern रहेगा और जनरल इंग्लिश जो ग्रामर आएगा वो 10 क्वेश्चन होंगे और मार्क्स 20 नंबर के, क्योंकि एक क्वेश्चन 2 नंबर का रहेगा। और अगर हम पार्ट टू में बात करें, इसके दो पार्ट में ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा, तो पार्ट वन और पार्ट टू। पार्ट टू में भी जो पार्ट ए के क्वेश्चन होंगे वो question will be from concept of physics, mathematics, तो उसमें भी थर्टी क्वेश्चन रहेंगे और मार्क्स सिक्सटी का। और पार्ट बी में पूछेंगे ये ग्रेजुएट स्टैंडर्ड कंप्यूटर साइंस का, तो उसमें ट्वेंटी क्वेश्चन रहेंगे। तो अगर हम बात करें फॉर एस आई क्रिप्टो में, तो पार्ट ए में question will be from the concept of physics, mathematics, तो इसमें भी सेम पैटर्न रहेगा, नंबर ऑफ क्वेश्चन थर्टी और मैक्सिमम मार्क्स सिक्सटी। और पार्ट बी में इंग्लिश कंप्रिहेंशन, तो इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन ट्वेंटी और मैक्सिमम मार्क रहेंगे फोर्टी। तो अगर हम बात करें फॉर एस आई टेक्निकल में, तो question will be from the concept of physics and mathematics. तो आपको ध्यान रखना है कि फिजिक्स और मैथमेटिक्स यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, मेजर हैं, और यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चन फिफ्टी और मैक्सिमम मार्क हंड्रेड का रहेगा। या फिर बी ई बी टेक में स्टैंडर्ड इन इलेक्ट्रिकल और टेलीकम्युनिकेशन में फिफ्टी नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेंगे और हंड्रेड मार्क्स का ये रहेगा। या फिर B E B tech standard in computer science, तो उसमें भी ऑप्शनल है यहाँ पर कि आप कौन से उसमें दे रहे हो। तो यहाँ पर जो नंबर ऑफ क्वेश्चन फिफ्टी और मैक्सिमम मार्क यहाँ पर सौ रहेंगे। तो अगर हम बात करें नेक्स्ट जो हमारी पोस्ट है फॉर एस आई सिविल में, जो सिर्फ मेल के लिए है, only one paper having three parts carrying total hundred marks. तो यहाँ पर सिर्फ एक पेपर होगा जिसमें तीन पार्ट होंगे और टोटल हंड्रेड मार्क्स का ये पेपर रहेगा। तो इसमें जो पार्ट वन में बोला गया है कि professional knowledge related to syllabus of civil engineering, तो यहाँ पर नंबर ऑफ क्वेश्चन फिफ्टी और मैक्सिमम मार्क्स फिफ्टी, तो एक क्वेश्चन एक मार्क का रहेगा। और यहाँ पर आपको टाइम दिया गया है दो जो घंटे आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो पार्ट टू में general awareness related to general knowledge, general awareness और पार्ट थ्री में फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, इसमें से आपको आएगा जो सिर्फ ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक का होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें for S I technical draughtsman के लिए, तो यहाँ पर भी एक पेपर होगा सौ मार्क्स का, जिसमें एक मार्क एक क्वेश्चन का होगा। तो यहाँ पर ड्यूरेशन टू आवर रहेगी for both part one and part two. तो यहाँ पर पार्ट वन में सिक्सटी मार्क का रहेगा, इसमें मैथ, साइंस, इंग्लिश और जनरल नॉलेज आएगी, पंद्रह पंद्रह नंबर के ये जो पार्ट वन रहेगा। और पार्ट टू जो फोर्टी मार्क्स का रहेगा उसमें three year diploma standard in radio engineering और इलेक्ट्रिकल। तो नेक्स्ट रहेगा three year diploma standard in computer या फिर graduate level in physics, chemistry and mathematics. तो ये आपको चूज़ करना है कि आप किस में ये पेपर देना चाहते हैं। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें फॉर ए एस आई ड्राउट्समैन के लिए, तो यहाँ पर three year diploma standard in draughtsman course और ऑन सिविल, तो यहाँ पर भी इसके फोर्टी क्वेश्चन आएंगे जो फोर्टी मार्क्स के रहेंगे। या फिर three year diploma standard in draughtsman course on mechanical engineering, तो यहाँ पर भी फोर्टी जो नंबर ऑफ क्वेश्चन रहेंगे जो फोर्टी मार्क्स के होंगे। अगर हम कट ऑफ की बात करें for the post of S I radio operator crypto technical, तो यहाँ पर जनरल एक्स सर्विसमैन के लिए फोर्टी फाइव परसेंट रहेगी ईच पार्ट ऑफ पेपर, और E W S O B C S C S T के लिए फोर्टी परसेंट रहेगी in each part of paper. तो नेक्स्ट यहाँ पर बात करें कि question will be of objective multiple choice type.
तो यहाँ पर जितने भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे वो ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों में। और अगर हम बात करें नेगेटिव मार्किंग की तो 0.50 मार्क्स रहेगा S I R O crypto के लिए। और अगर हम बात करें ए एस I take या फिर ड्राफ्ट्समैन के लिए तो 0.25 यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग होने वाली है आपकी। तो यहाँ पर नेक्स्ट अगर हम बात करें the date and centre of written examination will be inform to candidate via admit card. तो जब एडमिट कार्ड आपको रिलीज़ किए जाएंगे तो उस पर वहाँ पर जो एग्ज़ाम की डेट और सेंटर आपको बताया जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें candidate will not permitted to use calculator, तो ये सब कुछ आपको पता ही है क्योंकि आप और भी एग्ज़ाम भरते होंगे, तो ये सब कुछ जो इन्फॉर्मेशन होती है, इंस्ट्रक्शन होती है, सेम होती है। नेक्स्ट जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है फिजिकल स्टैंडर्ड क्या रहेगा। तो यहाँ पर हाइट की अगर बात करें तो जनरल एससी ओबीसी के लिए मेल 170 सेंटीमीटर और फीमेल 157 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और अगर चेस्ट की बात करें तो for general SC and OBC के लिए मेल कैंडिडेट की 80 सेंटीमीटर मिनिमम एक्सपेंशन 5 सेंटीमीटर होनी चाहिए। तो यहाँ पर अगर हम बात करें रिलैक्सेशन इन हाइट, तो minimum height for candidate belonging to schedule tribe will be तो 162.5 सेंटीमीटर या फिर 154 सेंटीमीटर फीमेल के लिए। तो मिनिमम हाइट यहाँ पर सब कुछ आपको बताया गया है। तो नेक्स्ट अगर हम बात करें the relaxation in chest to be scheduled tribe of all state and will hill people as follow. तो जो शेड्यूल ट्राइब में है या फिर हिली पीपल है उनकी हाइट उतनी ज़्यादा नहीं होती, थोड़ी कम हाइट होती है, तो उनके लिए अलग से यहाँ पर हाइट बताई गई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। आपको अगर ये पूरी नोटिफिकेशन पढ़नी है तो इसको मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ पर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर हम बात करें यहाँ फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट की, तो यहाँ पर रेस बताई गई है for male and for female दोनों के लिए, और long jump, high jump, shot put, ये सब कुछ आपको यहाँ पर अच्छे से देख लेना है। तो यहाँ पर ये बहुत ज़रूरी है आपको अगर ये एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है। तो यहाँ पर अगर बात करें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, तो यहाँ पर आपको दिखाए गए हैं कि आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लेके आने हैं, जैसे ड्राइविंग के लिए driving licence, Aadhaar card, voter ID card, PAN card, passport, government college school ID, employer ID, तो ये सब कुछ फॉर्म आपके पास होने चाहिए। इसके साथ ही यहाँ पर टेंथ का सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट, ये सब कुछ आपको वहाँ पर लेके जाने हैं जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी। तो ये आप अच्छे से पढ़ लेना। तो अगर हम बात करें मोड ऑफ सिलेक्शन की, तो यहाँ पर the recruitment process will be consist of written examination, तो ये सब कुछ मैंने आपको पहले ही बता दिया है। साथ ही में यहाँ पर बताया गया है कि मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स कितने रहेंगे, जैसे 45% और 40%, तो यहाँ पर अलग कैटेगरी में बताए गए हैं। और बहुत इंपॉर्टेंट कि अक्सर टैटूज़ देखे जाते हैं आर्मी में, कि आ, कहा जाता है कि आर्मी में जाना हो टैटू अलाउ नहीं होते, तो यहाँ पर बताया गया है कि अगर टैटू आपने बनवाया भी है तो वो कितना साइज़ उसका होना चाहिए और कौन से आर्म पे रहना चाहिए अगर आपने बाई चांस बनवा लिया है, तो ये सब कुछ आपको ध्यान रखना है। तो ऐसे ही हम आपके लिए जो भी अपडेट आएगी यहाँ पर डालते रहेंगे। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि हमारा जो वीडियो है आपको आपके पास सबसे पहले पहुँचे। तो इसी के साथ हम यहाँ पर इस वीडियो को विराम देते हैं। Thank you. जय हिंद, जय भारत।